हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं शोएब अहमद आपके अपने चैनल pw nursing wallah के अंदर, और मेरे प्यारे साथियों आप सभी के लिए आज की क्लास लेकर के आए हैं साइकियाट्री के ऊपर। तो mental health nursing का एक प्यारा सा टॉपिक लेकर के चलेंगे जो है mood disorder. तो आज की क्लास को बहुत अच्छे से एंजॉय कीजिएगा। आपके लिए स्पेशली pw nursing wallah लेकर के आए हैं आरोग्यम बैच। आरोग्यम बैच एकमात्र ऐसा बैच है जिसके अंदर आपको theoretical classes free of cost आपके यूट्यूब चैनल से भी पढ़ सकते हैं और आपके ऐप से भी पढ़ सकते हैं प्यारे बच्चों। तो आज का टॉपिक जो रहने वाला है वो टॉपिक क्या रहने वाला है, वो टॉपिक आपका रहेगा mood disorders. क्या रहेगा प्यारे साथियों? Mood disorder. देखिएगा, mood disorder भी कहते हैं और हम इसको दूसरे नाम से भी कहते हैं जिनको कहा जाएगा अफेक्टिव डिसऑर्डर। मूड और अफेक्टिव डिसऑर्डर। देखिए mood disorder, अफेक्टिव डिसऑर्डर, इसके अंदर हम आज mania पढ़ेंगे, बट पहले समझिएगा ये मूड और डिसऑर्डर क्या होते हैं। जनरली होता क्या है कि हम बोलते हैं आज हमारा मूड खराब है, हम बोलते हैं आज हमारा मूड बहुत अच्छा है। यहां पर मूड बुरा और अच्छे का क्या मतलब होता है कि मैं आपको एक बात समझाता हूं। जनरली क्या होता क्या है, एक इंसान जो होता है उसका मूड जो होता है वो डिनोट करने वाली चीज होती है एक चमगादड़। चमगादड़ मानने के बैट, बैट का याद रखिएगा, ये वो चमगादड़ उड़ने वाली चमगादड़ नहीं है। ये बैट जो होता है, यहां पर टी जो होता है, टी का मतलब होता है थिंकिंग, ए का मतलब अफेक्शन, और अफेक्शन के बाद बी का मतलब होता है बिहेवियर। अब देखिएगा किसी इंसान का मूड जो है वो कैसे सेट होता है, मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले वो इंसान जो होगा, किसी भी इंसान के बारे में, मान लीजिए आज मैं आपसे पहली मुलाकात करी और पहली मुलाकात में ही क्या आप अपना मूड अच्छा या बुरा मुझे बता पाएंगे? नहीं बता सकते। यहां पर आपने क्या करना है, एक इंसान से आप मुलाकात हुई, आप मेरी क्लास के अंदर आए, मैंने अच्छे से आपका welcome किया, बहुत अच्छे से आपके डाउट सॉल्व किए, तो आपके दिमाग में सबसे पहली चीज जो बनती है वो थिंकिंग बनती है, क्योंकि एक इंसान का मूड जो होता है वो थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है। किसी पार्टी में गए आप, पार्टी में जाने के बाद आपने किसी इंसान को देख करके अकड़ रहे हो, चौड़े हो रहे हो, तो याद रखिएगा उससे रिलेटेड आपके दिमाग में कभी कोई थिंकिंग थी। आप मेरी क्लास के अंदर आए थे और क्लास के अंदर आने के बाद आपका welcome बहुत अच्छे से हुआ, तो आपके दिमाग में एक थिंकिंग बैठी कि हाँ चलिए ये टीचर जो है थोड़े से अच्छे हैं। जब एक थिंकिंग आपके दिमाग में बैठती है, वही थिंकिंग आपके दिल की तरफ ले जाती है, जिसको कहते हैं अफेक्शन। अफेक्शन का मतलब होता है लगाव। क्या होता है भैया? लगाव होता है। तो लगाव, एक बॉन्डिंग बनने लग जाएगी, एक स्टूडेंट की, एक टीचर की एक अच्छे से बॉन्डिंग बनने लग जाएगी। मान लीजिए ऐसा कोई टीचर होता जिसने आपसे पहली मुलाकात में दो थप्पड़ आपके दे दिए, अब जब दो थप्पड़ जब आपके पड़ गए तो आपका क्या उससे लगाव बनेगा, बहुत अच्छा बॉन्डिंग बनेगा? नहीं बन सकता, अफेक्शन नहीं बनेगा। तो यहां पर पहला स्टेप एक इंसान का क्या होता है, एक थिंकिंग का बनना, एक सोच का बनना, एक वो उस चीज के बारे में, उस इंसान के बारे में क्या समझता है, फिर वो इंसान उसके लिए लगाव पैदा करता है अपने दिल में, और जब लगाव हो जाता है उसी के हिसाब से वो बिहेवियर दिखाएगा। मैं आपको बुलाया क्लास में, welcome किया, तो आपने समझा कि अच्छे टीचर हैं, फिर उसके बाद आपका एक मुझसे लगाव बना, और लगाव बनने के बाद आप मुझसे एक स्माइल फेस लेकर के बात करेंगे, एक अफेक्शन क्रिएट होने के बाद एक बिहेवियर में आप देखेंगे कि आपका बिहेवियर बहुत खुश है। यहां पर mood disorder, मूड का मतलब क्या होता है? मूड का मतलब होता है कैसे आप अपना बिहेवियर सामने वाले को एक्सप्रेस कर रहे हैं। मान लीजिए मेरा मूड खराब है, आपने बोला मेरा मूड खराब है, माने कि आप अपने बिहेवियर को थोड़ा सा एग्रेसिव बना करके दिखाना चाह रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, जो ये मूड की बात आती है, अफेक्शन की बात आती है, लगाव, और ये लगाव, मूड, ये सब कहानी कहां से चालू हुई? वो बैड से चालू होती है। तो यहां हम लिखते हैं कि मूड क्या चीज होती है। Mood disorder, mood disorder are the type of disorder, are the type of disorder in which, in which there is, there is disturbance in, there is disturbance in behavior, behavior, affection, behavior, affection and thinking. Mood कब disorder, mood disorder कब होता है? जब कोई भी दिक्कत, कोई भी डिस्टर्बेंस आ जाए आपके अफेक्शन में, आपके बिहेवियर में, आपकी थिंकिंग में, तो वो डायरेक्टली आपके मूड की तरफ लेके जाएगा कि मूड आपका खराब हो जाएगा। जनरली आप देखेंगे मूड आज मान लीजिए किसी का कोई नुकसान हो गया, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, तो आपका मूड आज खराब हो जाएगा। बट ऐसा तो नहीं है कि जो मूड आज खराब हुआ था आज से दस साल तक वही मूड रहेगा, नहीं। आज मानिए आपको कोई तरक्की आपको मिली और उस तरक्की के अंदर आपने बहुत खुश हो गए, तो ऐसा तो नहीं दस साल बाद वही खुशी वो की वो यूं की यूं मेंटेन रहेगी, नहीं हो सकता। तो जनरली एक साइकेट्रिक पेशेंट जो होता है उनका मूड का आपको कोई पता नहीं रहता कि कब चलते चलते स्माइल कर रहे हैं और स्माइल करते करते कब आपके थप्पड़ मार दिया। ये मूड की प्रॉब्लम है गाइस।
मूड का मतलब कभी वो सैड हो जाएंगे तो कभी बिल्कुल हैप्पी हो जाएंगे। सैड और हैप्पीनेस वो दोनों हाथों में लेकर के चलते हैं, इसी को mood disorder कहा जाएगा। तो जनरली देखिएगा एक mood disorder जो होता है वो दो प्रकार से हम बांटते हैं, एक कहलाता है आपका mania और एक होता है डिप्रेशन। Mood disorder को कैसे पढ़ेंगे आप? एक होता है mania, एक होता है डिप्रेशन। अब mania और डिप्रेशन क्या-क्या चीजें होती हैं पहले समझिएगा कि mania और डिप्रेशन क्या चीजें। पहले मैं आपको थ्योरी लिखने से पहले आपको समझाता हूं कि mania और डिप्रेशन के अंदर आपको कौन सी चीजें आपको देखने को मिलती है। देखिए सबसे पहली बात, mania और डिप्रेशन दोनों मूड का पार्ट है। कई पेशेंट होते हैं जिनके अंदर mania देखने को मिलेगा, कई पेशेंट होते हैं जिनके अंदर डिप्रेशन देखने को मिलेगा, और ऐसे भी इस दुनिया में पेशेंट होते हैं जिनके अंदर mania और डिप्रेशन दोनों देखने को मिलेगा। चलिए समझते हैं पहली बात कि mania क्या होता है और डिप्रेशन क्या होता है। देखो आपको एक mania और डिप्रेशन वाले पेशेंट के बारे में समझाता हूं। Mania और डिप्रेशन, सबसे पहली बात आपको ऐसे इमेजिन कीजिएगा, आप रास्ते से जा रहे थे और जाते जाते आपको एक रुपए का सिक्का जमीन के ऊपर पड़ा हुआ मिला, तो क्या आप खुश होंगे? हाँ चलिए एक रुपए का मिला, थोड़ी सी खुशी होगी। आपको थोड़ा सा दूर जाते हुए आपको पूरा का पूरा पचास हजार का एक बंडल पड़ा हुआ मिला, तो आपको खुशी होगी या नहीं होगी? और थोड़ा सा और आगे गए तो एक पूरा का पूरा सूटकेस भरा हुआ मिला। तो मेरे प्यारे साथियों, जब आपको पूरा पैसों का सूटकेस जब भरा हुआ मिला तो आपका आपने अंदर कुछ चेंजेस देखना चाहेंगे। चेंजेस जैसे कि आप बिल्कुल उस दिमाग, आपका जो दिमाग होगा वो हाइपर एक्टिव हो जाएगा। हाइपर एक्टिव का मतलब है आप बहुत ज्यादा सोचेंगे, अरे यार ये पैसों का, इतने पैसों का मैं क्या करूंगा, एक गाड़ी ले लेते हैं, दो तीन गरीब दोस्त हैं उनको बांट देते हैं, इधर से ये कर दूंगा मैं वो कर दूंगा। आपका दिमाग बहुत फास्ट हो जाएगा। सेकेंड बात याद रखिएगा, आप सुकून से सो नहीं पाएंगे। पचास हजार या फिर आपको बहुत बड़ा बैग मिल गया तो आप सोएंगे नहीं, आप रात भर आप क्या करेंगे, इधर से उधर घूमने लग जाएंगे। जब इधर से उधर घूमेंगे तो आप देखेंगे आपकी बॉडी जो है साइकोमोटर एक्टिविटीज बढ़ गई है। क्या बढ़ गई है? साइकोमोटर एक्टिविटी बढ़ गई। जब आपकी साइकोमोटर एक्टिविटी बढ़ गई तो आप एक और बात देखेंगे, जब पचास हजार का बैग को आप ऐसे घूर घूर के देखेंगे तो आपका मूड जो होगा वो मूड एलिवेट हो जाएगा। यानी कि यहां पर तीन चीजें आपको देखने को मिल रही है कि जिस इंसान के अंदर आप क्या देखेंगे, mania होता है, तो mania वाला पेशेंट जो होता है उसका मूड जो होता है वो एलिवेट हो जाता है। क्या हो जाता है भैया? एलिवेट हो जाता है। एक इंसान के अंदर आप देखेंगे इंक्रीज हो जाती है साइकोमोटर एक्टिविटी। कौन सी? साइकोमोटर एक्टिविटी बढ़ जाती है। साइकोमोटर एक्टिविटी का मतलब होता है शरीर की मसल, शरीर जो होता है बहुत ज्यादा एक्टिविटी करने लग जाता है, बहुत ज्यादा मूवमेंट करने लग जाता है। इसके बाद मेरे प्यारे साथियों उसके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज आते हैं, इंक्रीज आइडिएशन।
इंक्रीज आइडिएशन। तो देखो यहां खेल क्या है, एक नॉर्मल इंसान होता तो नॉर्मल इंसान की जिंदगी में तो क्या होता, जो खुशी का टाइम आया था वो एक दिन रह सकता है, दो दिन रह जाएगा, एक महीने रह जाएगा, एक साल रह जाएगा, बट ऐसा नहीं है पूरी जिंदगी रहेगा। यहां समझिएगा, mania वाले के कोई ना कोई कारण था, कोई खुशी का कभी कोई कारण था, कोई सदमा था, बट ये साइकेट्रिक पेशेंट की जिंदगी भर इनका मूड एलिवेटेड रहता है, बड़े खुश रहेंगे। आप कई पागलों को देखेंगे वो एकदम से जंप करते हुए दिखेंगे आपको और बड़े खुश होते हुए, चौड़े होते हुए दिखेंगे, वो mania के। इसके अपोजिट में आप डिप्रेशन को समझना। डिप्रेशन क्या चीज है? आप रास्ते से जा रहे थे, आपकी जेब के अंदर घर वालों ने पैसे डाल के भेजे थे कि राशन लाना है दस हजार रुपए, आपकी जेब कट गई, पता चला दस हजार चले गए। थोड़ी सी दूर गए तो आप ऐसे ही डिप्रेशन में चल रहे थे, भाई दस हजार तो नुकसान हो गया। थोड़ी सी दूर गए, जब जाकर के फोन आया घर वालों से कि घर जो था हमारा भूकंप के अंदर गिर गया। अब घर भी गिर गया तो और टेंशन में जा रहे हैं। अब टेंशन में आगे जाते जाते पता लगा कि वहां पर किसी का डेथ हो गई। अब यहां क्या होगा, आपके अंदर आपके अंदर कुछ चेंजेस आएंगे। चेंजेस जैसे क्या आएगा, सबसे पहले ये दिमाग जो है वो बिल्कुल सुन पड़ जाएगा। सुन कैसे पड़ जाएगा, आपके दिमाग में कोई आइडिया नहीं आएगा। प्यारे बच्चों क्या नहीं आएगा, आइडिया नहीं आएगा। यहां सबसे पहली बात कि आइडिया नहीं आता, और उससे पहली बात आपका मूड जो खिलखिला रहे थे, दस हजार लेकर के जा रहे थे, वो मूड जो था वो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा, यानी कि डिक्रीज मूड, मूड डिक्रीज हो गया। अब जब मूड डिक्रीज हो गया तो आपकी साइकोमोटर, आप जो बिल्कुल फुर्ती से कभी देखा है आपने किसी डिप्रेशन वाले इंसान को कोने के अंदर एक कुर्सी लेकर के चुपचाप बैठ जाएगा वो कोने के अंदर, है ना, और एक जो बिल्कुल एक mania वाला होगा वो जंप करता रहेगा, भागता रहेगा। तो डिप्रेशन वाला क्या होगा, उसकी साइकोमोटर एक्टिविटी डिक्रीज हो जाती है, और इसके साथ साथ उसके फ्लाइट ऑफ आइडियाज यानी कि आइडिएशन जो होगा वो डिक्रीज हो जाता है, आइडियाज भी नहीं आएंगे दिमाग में। कैसे नहीं आएंगे, किसी को सदमा लगाए और हम बोले चल आजा घूमने चलते हैं, चल कोई फैक्ट्री चालू करते हैं, तो वो बोलेगा भैया मेरा दिमाग अभी काम नहीं कर रहा है, अभी बाद में ये, तो आइडियाज डिक्रीज हो जाते हैं। प्यारे बच्चों यहां समझिएगा कि डिप्रेशन और mania ये उन लोगों को होता है जो अपने गम को भुला नहीं पाते, अपनी will power को स्ट्रांग नहीं कर पाते। तो जनरली आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो कंडीशन mania है। Mania ऐसी कंडीशन जिसमें पेशेंट हाइपर एक्टिव, मूड बहुत ज्यादा एलिवेटेड, उसकी दिमाग के अंदर flight of ideas, flight of ideas का मतलब होता है एक आइडिया खत्म हुआ नहीं दूसरा आइडिया आ गया, दूसरा खत्म नहीं हुआ तीसरा आइडिया आ गया, तो ऐसे लगातार आइडियाज पे आइडियाज पे आइडियाज पे आइडिया आते रहते हैं। तो यहां रखिएगा, it is a it is a mood disorder, It is a mood disorder in which, in which a patient, a patient mood is elevated, mood is elevated and the patient is restless, and the patient is restless. Mood elevated है और ये पेशेंट क्या है, रेस्टलेस है, बेचैन रहेगा, इसको mania कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? Mania कहते हैं। तो mania जनरली किन लोगों को होता है वो याद रखिएगा। Mania जो होता है उसके क्या कारण होते हैं मैं आपको कॉजेज बताता हूं। देखिए, एक इंसान का डिप्रेशन में जाना, एक इंसान का mania में जाना, वो सब कुछ डिपेंड करता है आपके ब्रेन के अंदर केमिकल्स के ऊपर। हमारे दिमाग में केमिकल निकलते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। कोई आपने इमली का टुकड़ा देखा, इमली का टुकड़ा देखते ही आपके मुंह के अंदर पानी आता है, अरे वाह यार, ऐसे करीब भी लाओगे, इमेजिन कीजिए, इमली का स्वाद इमेजिन कीजिए, और मुंह के अंदर पानी आने लग जाएगा, आपके मुंह के अंदर बिल्कुल एक खटास सी पानी आने लग जाएगा। अब इस चीज को समझना, जब कोई खतरनाक सिचुएशन होती है, खतरनाक सिचुएशन मैं आपको बताता हूं, आप बिना हेलमेट के जा रहे थे, सामने पुलिस वाला आ गया। अब जब पुलिस वाला आया सामने तो आपके एकदम से अंदर से हार्मोन हो गए, यार ये क्यों आ गया है, एकदम से डर जाओगे। पीछे कुत्ता पीछे पड़ गया और आप पीछे, वो भी एक नहीं चार पीछे पड़े हैं, आप गाड़ी दौड़ा रहे हो, तो उस गाड़ी दौड़ाने के अंदर आप देखोगे अंदर से हार्मोन का एक अलग ही मजा आएगा। तो मेरे प्यारे साथियों, ऐसा ही खेल है यहाँ। जब कोई इंसान खुशी के अंदर होता है तो उसके दिमाग में से खुशी वाला हार्मोन निकलता है, जैसे कि सेरोटोनिन। जब आप डिप्रेशन में जाते हो तो वो डिप्रेशन में सेरोटोनिन की मात्रा नीचे आती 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 चली जाती है। जब आप रिलैक्स मूड में होते हो तो आपके अंदर एक गाबा निकलता है, गामा अमीनो ब्यूटारिक एसिड। जितना ज्यादा गाबा निकलता जाएगा उतना ज्यादा आप रिलैक्स होते चले जाओगे, और जब इसकी कमी हो जाएगी आप एंजाइटी में घबराहट होने लग जाएगी। सबसे पहला कारण mania का आपका hormone, hormonal changes, hormonal changes, changes like increase in, increase in serotonin, increase in serotonin, serotonin मतलब five hydroxy tryptamine, फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामीन ये मात्रा बढ़ जाए, या फिर गाबा के अंदर चेंजेस आने लग जाए, या फिर आपका एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन इनके अंदर भी अगर ये राइज होने लग जाते हैं तो वो आपके mania की तरफ आपको लेके जाएंगे। किसके अंदर लेके जाएंगे? mania में। याद रखिएगा साथियों, ये सारी चीजें किस में लेके जाती है? mania में। दूसरी बात, जो लोग, जो लोग अपने माता-पिता से जीन्स आए हैं, जीन्स उनके पास आए हैं, माता-पिता से जीन्स आए हैं, तो याद रखिएगा अगर माता-पिता किसी बीमारी से ग्रसित है तो ये चांसेस बनते हैं उनके बच्चों में भी कोई ना कोई बीमारी आएगी आएगी। तो दूसरी बात याद रखिएगा, जिन इंसान के अंदर क्या होता है, जेनेटिक प्रॉब्लम होगी, उनके ऑफ स्प्रिंग के अंदर भी वो चांसेस आते हैं प्रॉब्लम आने के। If parents are suffering, if parents are suffering from mania, then chances of, then chances are more in offspring. अगर पेरेंट्स अगर सफर कर रहे हैं तो बच्चे भी सफर करेंगे, चांसेस बढ़ जाते हैं। तो दो चीजें, हार्मोन्स, दूसरा जेनेटिक मैटर, और तीसरा आपका जो होता है, तीसरी चीज जो होती है disturb socio cultural life. Socio cultural life. Socio cultural life का मतलब है जितनी आपके ऊपर परेशानियां आती है वो परेशानियों के पीछे आपका स्ट्रेस जिम्मेदार होता है। आप mania में जाएंगे, डिप्रेशन में जाएंगे, आज कोई इंसान पहाड़ों पे रह रहा है, नॉर्मल जिंदगी गुजार रहा है, अब उसके अंदर डिप्रेशन कैसे आएगा जब उसके अंदर कोई ना कोई डिप्रेशन कॉज करने वाली चीज आएगी। आप सोसाइटी में जाते हैं, आप एग्जाम का दे रहे हैं और आप एग्जाम में फेल हो रहे हैं, तो आपके स्ट्रेस क्रिएट करने वाले आपके पड़ोसी, आपके रिश्तेदार हैं। अब वो स्ट्रेसर हैं एक तरह के, वो स्ट्रेसर आकर के आपको छेड़ते हैं और भाई कैसा गया पेपर, क्यों खराब गया, पढ़ाई बहुत करता था। तो याद रखिएगा ऐसे जो छोटे मोटे स्ट्रेस, सोशो इकोनॉमिक स्ट्रेस है, वो स्ट्रेस क्या करते हैं, जब आप बहुत ज्यादा उनको हवा में उड़ाने लग जाओगे उनको कि हाँ भाई तू बहुत सही कह रहा है, तो याद रखिएगा आप पागल हो जाएंगे। तो इस कंडीशन में समझना आपको ये है कि सोशो इकोनॉमिक जो फैक्टर्स स्ट्रेसर्स होते हैं वो mania कॉज कर सकते हैं। तो यहां याद रखिएगा, if any, if any type of, type of stressor can cause, can cause burden, burden on the, on the brain that leads to, that leads to mania, that leads to mania. Socio cultural में ये चीज होती है। और चौथी बात याद रखिएगा, ट्रॉमा। कई बार पेशेंट जो होते हैं, जो साइकेट्रिक पेशेंट होते हैं, एक तो होता है जनरली हमने स्ट्रेस से बचते रहे, ज़िंदगी भर बचते रहे, पर ऊपर वाले ने हमारी किस्मत में ऐसा एक एक्सीडेंट लिख दिया, ट्रॉमा लिख दिया, चोट लग गई सिर पे। जब चोट लग गई, आपका दिमाग का एक पार्ट डिस्ट्रॉय हो गया, पस पड़ गई, तो उस टाइम पर क्या होगा प्यारे बच्चों, उस टाइम पर ये होगा कि आपका एक कोई सी भी साइकेट्रिक प्रॉब्लम में जा सकते हो, तो चांसेस ये भी बनते हैं कि आप mania के अंदर गुजर जाते हैं। तो एक ट्रॉमा जो होता है वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो the cause of, the cause of mania is also injury to, injury to brain tissue, to brain tissue. Brain के टिश्यू के अंदर इंजरी हो जाए तो वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर बनता है। क्या बनता है? बहुत बड़ा फैक्टर बनता है। अब देखिएगा ये तो क्या है, मैं आपको बताता हूँ। ज़्यादातर जो है, मान लीजिए मैं आज, मैं आज किसी भी फैक्टर की वजह से, स्ट्रेसर की वजह से टेंशन ले रहा हूँ, तो वो टेंशन डायरेक्टली मेरे ब्रेन के ऊपर इम्पैक्ट डालेगी कि मेरे हार्मोन सीरोटोनिन की मात्रा को क्या करती है, वो कम भी कर सकती है, वो ज़्यादा भी डाल सकती है। क्या कर सकती है? कम और ज़्यादा दोनों कर सकती है। ठीक है, आपको कोई बहुत ज़्यादा घबराहट हो गई है, कई बार आपने देखा होगा कि किसी की डेथ होती है तो एक तो होते हैं सदमे के अंदर बिल्कुल चुप हो जाते हैं, और कई ऐसे भी होते हैं जो सदमा जब पड़ता है तो वो हंसने लग जाते हैं, बहुत तेज तेज रो रहे थे, वो रोकते रोते हंसने लग जाएंगे, चीखने लग जाएंगे, ओ हा हा हंसने लग जाएंगे। तो एक सदमा आपको डिप्रेशन में भी ले जाएगा, वही सदमा mania में भी ले जा सकता है। बट mania में जाने के चांसेस वो 0.8% ही होते हैं, 0.8% रहते हैं। बट डिप्रेशन में जाने के चांसेस 22% तक रहते हैं। तो अगर आपको कोई सदमा लग रहा है तो ज़्यादा चांसेस रहेंगे डिप्रेशन में जाओगे, कम चांसेस रहेंगे mania में जाओगे। चलिए mania के मैं कुछ क्लिनिकल फीचर्स आपको बताता हूं कि mania के क्या-क्या क्लिनिकल फीचर होते हैं। क्लिनिकल फीचर्स देखिए, mania के क्या-क्या क्लिनिकल फीचर होते हैं। Mania ट्रायड ऑफ सिम्टम से मिलकर के बना है। ट्रायड ऑफ सिम्टम का मतलब तीन चीजें जरूर होगी mania वाले में। पहली बात, the mania is consisting of, the mania consist of, consist of triad of, triad of symptoms. Mania consists of triad of symptoms that are That are. आपसे बहुत बार पूछ लिया जाएगा mania में ट्रायड ऑफ सिम्टम क्या होते हैं, तो आप याद रखिएगा mania के अंदर जो ट्रायड ऑफ सिम्टम होते हैं वो पहला आपका होता है एलिवेटेड मूड, एलिवेटेड मूड। दूसरा ट्रायड ऑफ सिम्टम जो होता है वो होता है increase psychomotor, increase psychomotor activity, increase psychomotor activity. और तीसरा जो होता है flight of ideas, flight of ideas. तीन चीजें आपको देखने को मिलेगी, तीन ट्रायड ऑफ सिम्टम है प्यारे बच्चों, यहां याद रखना। मूड के ट्रायड ऑफ सिम्टम पूछते हैं कि मूड के अंदर ट्रायड ऑफ सिम्टम क्या होते हैं। तो पहला होता है एलिवेटेड मूड, जिसके अंदर mania का सिम्टम आएगा, उनका मूड जो होगा वो बहुत हंसते हुए बहुत बहुत अच्छा मूड होगा। उनके बॉडी आप बोलेंगे चुपचाप बैठ जाओ तो वो जंप करेंगे और भागेंगे, खुश होएंगे, बहुत खुश हो रहे हैं। एलिवेटेड आपके साइकोमोटर एक्टिविटीज भी हो रही है और दिमाग में बहुत लगातार आइडियाज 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 आते रहेंगे। ये है mania. एक एक समझाता हूं एलिवेटेड मूड किस प्रकार से होता है, ठीक है। पहला हमारा ट्रायड ऑफ सिम्टम में क्या आता है, हमारा आता है elevated, elevated mood. There is a, there is a rise in patient mood, rise in patient mood such that, such that patient feels, patient feels happy and joyful. Patient जो है वो हैप्पी या जॉयफुल होगा। अब देखिए मूड जो बढ़ता है ना, एकदम से ऐसा नहीं होगा कि पेशेंट बहुत चीखने चिल्लाने हंसने लग जाएगा। इस मूड को चार किस्मों से बांटा गया कि चार तरीके से मूड बढ़ता है, stage one, stage two, stage three, stage four. कि एक पेशेंट नया नया पेशेंट है तो उसमें हल्का मूड रहेगा, उसके बाद ज्यादा मूड, उससे ज्यादा मूड, उससे ज्यादा मूड। तो इसको मूड को कैसे बांटा गया, उनको चार तरीके से बांटा गया, चार स्टेजेस में। The elevation of mood, the elevation of mood occur in four stages, four stages.
चार स्टेजेस में अकर होगा, four stages that are, that are. पहला, चार स्टेजेस के अंदर पेशेंट का मूड जो होने वाला है वो इंक्रीज होने वाला है। जैसे कि सबसे पहला आपका मूड की एलिवेशन ऑफ द मूड में पहला आता है यूफोरिया। यूफोरिया का मतलब ये पेशेंट, आप देखो यूफोरिया वाले कौन होते हैं, जो नशा लेते हैं ना, इंजेक्शन लेते हैं, बहुत अच्छे से निडल भर भर के इंजेक्शन लेते हैं। अब उन भाइयों को आप ये बात समझाइएगा यूफोरिया क्या होता है। जैसे कि आपने कई बार देखा होगा अल्कोहल पीने वाले का एक इतना सा पैक बनाया, प्यारा सा एक पैक बनाया उन्होंने, और जब पिया, अब वो पीने के बाद उनको सिर्फ एक ऐसा लगेगा अरे हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, एक, एक अंदर से एक हैप्पीनेस का आना, इसको कहते हैं यूफोरिया। यूफोरिया का मतलब है वो अपने आप को बिल्कुल लाइट वेटेड समझेंगे, हल्का फील करेंगे। अब हल्का फील करेंगे तो उसको यूफोरिया कहते हैं। यूफोरिया का मतलब होता है एक जब इंसान एक थोड़ा सा पीता है तो वो एक डे ड्रीमिंग, एक डे ड्रीमिंग में पहुंच जाता है, टेंशन को छोड़ देता है। तो सबसे पहला जब mania का पेशेंट होता है, उस mania के पेशेंट में मूड जो बढ़ता है वो सबसे पहले यूफोरिया में जाता है। पेशेंट किस में जाता है? यूफोरिया में जाता है। एक हैप्पीनेस, एक सेंस ऑफ वेलबींग है ना, sense of wellbeing, psychological wellbeing, उसके दिमाग में psychological वेलबींग होगी, इतना टेंशन को वो फ्री कर देगा, तो इसी को कहते हैं euphoria. It is also called as, it is also called as hypomania. It is also called as hypomania, in which, in which patient have, in which patient have sense of psychological well-being, sense of psychological well-being, well-being, and patient feel, and patient feels happy. सबसे पहली स्टेज में यूफोरिया में पेशेंट को psychological वेलबींग में अच्छा लगे, अरे यार बहुत अच्छा लग रहा है, यूफोरिया, ये यूफोरिया। तो देखो mania में जब आप खुश होने लगोगे तो पहली स्टेज में आप हाई, आ, यूफोरिया में जाओगे। यूफोरिया के बाद आता है सेकेंड स्टेज, Elation, ठीक है। सेकंड स्टेज क्या होती है? एलेशन। अब देखो आप इस तरीके से समझो, एक पैग आपने पिया तो आप यूफोरिया में चले गए, दूसरा पैग एक बड़ा ग्लास भर करके पिया तो आप आ गए सेकंड स्टेज में, जिसको कहते हैं एलेशन। तो यूफोरिया वाले को तो अपन बिठा करके जैसे थोड़ा पीते हैं वो बोलता है अरे यार बड़-, बढ़िया है, मुझे अच्छा लग रहा है। अब यहाँ एलेशन वाला स्टेज क्या होता है, एक पेशेंट जो होगा उसको इतना बड़ा पैक बना दिया तो वो क्या करेगा, इतना बड़ा पीने के बाद उसका अच्छा तो लग रहा है बट उसके आप बॉडी को देखोगे आप वो अकड़ के ऐसे चलेगा, ये चौड़ा होकर के इधर से उधर चलेगा। तो यहाँ पर एलेशन वो स्टेज होती है कि मूड के साथ साथ उसके बॉडी की साइकोमोटर एक्टिविटी बढ़ जाती है। तो mania के अंदर जब मूड बढ़ता है तो दो स्टेज में बढ़ा, पहला हल्का सा अच्छा लगने लगा और फिर अच्छे के साथ उसकी साइकोमोटर एक्टिविटी बढ़ने लगी, इसको कहते हैं elation. It is a, it is a second stage, it is a second stage of mood elevation, of mood elevation in which, in which psychomotor activity, psychomotor activity is also increased, is also increased along with, along with happiness. पहली स्टेज में सिर्फ हैप्पी हो रहा था, अब इस स्टेज में उसकी साइकोमोटर एक्टिविटी भी बढ़ गई, इसलिए इसको कहते हैं एलेशन कहा जाता है। तो क्या क्या यूफोरिया, एलेशन। तीसरा आता है मूड बढ़ने का stage, exaltation. Euphoria, elation, exaltation. तो एग्जाल्टेशन क्या चीज होती है समझना। थोड़ा सा पैक पिया अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा ज्यादा कर दिया अच्छा लग रहा है, तो वो ऐसे घूमेगा अच्छा लग रहा है। तो तीसरे के बाद अब उसने पैक बढ़ा दिया तो अब वो क्या करेगा, वो ये बोलेगा कि भैया बहुत अच्छा लग रहा है, तेरे को कोई दिक्कत हो तेरा भाई यहाँ जिम्मेदार है, मैं संभालूँगा, मैं करता धरता हूँ यहाँ का। तो यहाँ समझना कि पहले सिर्फ हैप्पीनेस थी, सेकंड स्टेज में हैप्पीनेस के साथ साइकोमोटर जुड़ी, और तीसरे में आपके डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी जुड़ जाता है। डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी का मतलब क्या होता है, पेशेंट बोलेगा मैं सब कुछ मैं हूँ, मैं ये कर दूँगा, मैं वो कर दूँगा, मैं इतनी ताकत रखता हूँ। जब ये पेशेंट ऐसे बोलने लग जाए तो याद रखना उसका मूड, सीवियर मूड एलिवेट हो चुका है, exaltation. It is a, third stage, it is a third stage of mood elevation, mood elevation in which, in which delusion of, in which delusion of grandiosity, delusion of grandiosity also added, also added along with, along with happiness, happiness and psychomotor, psychomotor activity. ठीक है, तो यहाँ पर एग्जाल्टेशन में तीन चीजें हो गई कि आपका delusion of grandiosity, delusion of grandiosity मैंने आपको बताया था, पेशेंट जो होगा वो अपने आप को बहुत महान, बहुत बड़ा आदमी इस तरीके का समझने लगेगा, तो ये चीज़ भी यहाँ ऐड हो जाती है एग्जाल्टेशन। चौथा आप याद रखिएगा, चौथा जो मूव होता है एलिवेशन का मूवमेंट होता है वो किस प्रकार से होता है, पहला euphoria, elation, exaltation, last ecstasy कहलाता है। इक्स्टेसी सबसे सीवियर। इस कंडीशन के अंदर पेशेंट ये समझेगा कि वो एक नया जन्म लेकर के पैदा हुआ है, इतना ज्यादा उसका मूड एलिवेट हो जाएगा। जैसे कि मानिए कि वो सारी पीछे की कंडीशन, सारी तकलीफें सब भूल गया। अब नया बच्चा कैसे होता है उस तरीके की हरकतें करने लग जाएगा, पागलों की तरह वो जंप कर रहा है बच्चे की तरह, कुछ भी वो एक बच्चा जैसे हरकत करता है वो सारी हरकतें करने लग जाएगा। तो यहाँ सीन समझिएगा, एक स्टेसी के अंदर वो कैसा एक रीबॉर्न की तरह बिहेव करता है। It is the, it is the top level, top level of mood elevation, of mood elevation in which, in which the patient thinks that, the patient thinks that, thinks that he is, he is reborn again, reborn again, and forgets previous, previous memory for some time.
तो यहाँ पर क्या हो रहा है एक्सटेसी के अंदर पेशेंट जो है वो सारी पुरानी बातों को भूल करके, तकलीफों को भूल करके एक इस तरीके से एक्टिंग कर रहा है कि वो बिल्कुल नया रीबॉर्न की तरह है। तो आप देखिएगा मूड, सबसे पहला ट्रायड ऑफ सिम्टम के अंदर मैंने बताया कि एक पेशेंट का मूड जो बढ़ता है वो बढ़ने के पीछे चार रास्ते होते हैं, चार स्टेजेस में बढ़ता है। पहले हल्का mood, euphoria, elation, exaltation, ecstasy, हल्का सा मूड बढ़ा तो सिर्फ एक, अ, हैप्पीनेस आई, हैप्पीनेस के साथ मूवमेंट आ रहा है तो सेकंड स्टेज, मूवमेंट के साथ डिप्रेशन, डिल्यूशन ऑफ ग्रैंडियोसिटी आ रहा है तो थर्ड स्टेज, और बिल्कुल अपने आप को रिबॉर्न मान रहा है तो fourth stage. Second triad of symptom के अंदर आपका सेकंड क्या था? सेकंड होता है ट्रायड ऑफ सिम्टम का जिसको कहते हैं increase psychomotor, psychomotor activity, increase psychomotor activity. यहां समझना प्यारे बच्चों, यहां समझना, पेशेंट जो होगा वो उसकी साइकोमोटर एक्टिविटी जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। साइकोमोटर एक्टिविटी में आप देखेंगे कि वो बिल्कुल बेचैन रहेगा, रेस्टलेस देखने को मिलेगा, बेचैन रहेगा, कोई भी काम के अंदर वो बिजी रहने वाला है, कोई भी काम में बिजी रहने वाला है, बेमत-, बेमतलब का कोई एक गोल अचीव करने के लिए भगेगा। तो आप इसमें क्या देखने वाले हैं, ये साइकोमोटर एक्टिविटीज है कि वो क्वाइटली एक जगह पर नहीं बैठ सकता, ठीक है, क्या नहीं कर सकता, एक जगह पे नहीं बैठ सकता, जैसे एकाथीसिया कहते हैं कि वो रेस्टलेसनेस, बेचैनी आपको देखने को मिलेगी। It is the second, it is the second symptom, it is the second symptom found in mania, found in mania such that, such that there will be, there will be restlessness, restlessness, busyness, restlessness, busyness and shows, and show motiveless, motiveless, motiveless goal achievement, Motiveless goal achievement. तो यहाँ पर इंक्रीज साइकोमोटर एक्टिविटी में क्या हो रहा है, पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा बेचैन, उसकी मसल्स काबू में नहीं आ रही, बेचैनी हो रही है, रेस्टलेस हो रहा है, बिजी हो रहा है, भाग रहा है, दौड़ रहा है, इंक्रीज साइकोमोटर एक्टिविटी सेकंड चीज होती है। थर्ड स्टेज जो होती है, थर्ड ट्रायड ऑफ सिम्टम में mania में जो देखने को मिलता है वो है increase flight of ideas, increase flight of ideas. Flight of ideas का मतलब मैंने आपको पहले भी समझाया था। फ्लाइट ऑफ आइडिया का मतलब होता है एक पेशेंट जो है उसके दिमाग में, जनरली हम लोग हैं, हमारे दिमाग में क्या होता है, एक आइडिया आता है, फिर वो आइडिया हम पूरा प्रेजेंट करते हैं। मैं आपको mania समझा रहा हूँ, मैं पूरा mania समझूँगा। अब मैं mania समझाते समझाते आपको बताऊं कि यूरिनरी कैथेटर जो है वो यूरिन, यूरिन के जरिए डाला जाएगा और यूरिन के जरिए डालोगे तो फिर आपका एनजी ट्यूब जो है वो उसकी इतनी लंबाई हो जाती है और एनजी ट्यूब जब अंदर की तरफ गई तो आपके किडनी जो होगी वो यूरिन निकाल देगी। अब इसमें आप समझिए, मेरा एक आइडिया भी कंप्लीट नहीं हुआ, मैं यूरिनरी कैथेटराइजेशन बता रहा था, बताते बताते मैं एनजी ट्यूब के ऊपर चला गया, फिर एनजी ट्यूब से एक दूसरे आइडिया की तरफ चला गया कि मेरा किडनी के ऊपर चला गया। तो यानी कि फ्लाइट ऑफ आइडिया का मतलब होता है जो इंसान mania का होता है इसके दिमाग में लगातार रैपिडली क्या होते हैं, थॉट्स आते हैं, आइडियाज आते हैं और वो इनकम्प्लीट थॉट और आइडिया लेकर के आता है। It is the it is the third triad, third part of triad of symptom of symptom triad of symptom in which in which pressure of thought pressure of thought increases increases that leads to that leads to increase in tone, volume, pitch and content of speech, content of speech. समझिएगा प्यारे बच्चों, फ्लाइट ऑफ आइडिया में क्या हुआ, मेरे दिमाग में जो आइडिया आ रहे हैं वो मेरी जुबान के जरिए आपको पता लग रहे हैं। समझना, जो साइकेट्रिक पेशेंट होंगे, mania वाले जो पेशेंट होते हैं, उनकी जुबान से बहुत ज़्यादा फ्लाइट ऑफ आइडियाज आ रहे हैं। अब वो आइडिया हमें कैसे पता लगते हैं, उनकी जुबान से उनकी वॉल्यूम जो है, आवाज़ बहुत तेज़ हो जाती है, लगातार बोलते रहते हैं, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो गया, पिच ज़्यादा हो गई, टोन बढ़ गए और उनके शब्द जो है वो कंटेंट बहुत ज़्यादा आता जा रहा है, आता जा रहा है।
ये होता है फ्लाइट ऑफ आइडिया। तो हमारे दिमाग में जो आइडिया है वो उसको हम कैसे पहचानेंगे? हमारे वॉल्यूम के जरिए, हमारी पिच के जरिए, हमारे कंटेंट के जरिए, स्पीच के जरिए। ये तीन ट्रायड ऑफ सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं mania के अंदर प्यारे बच्चों। इसमें देखने को मिलते हैं mania में। अब मैं आपको बताता हूं कि mania का इलाज हमें कैसे करना है। तो हम बात करेंगे ट्रीटमेंट ऑफ mania. देखिए ट्रीटमेंट ऑफ mania, mania का कैसे ट्रीटमेंट करते हैं। जनरली ट्रीटमेंट जो होता है हमारी साइकेट्री के अंदर, वो याद रखिएगा, उस ट्रीटमेंट के हमने कुछ तरीके बनाए। ये तीन प्रकार से ट्रीटमेंट दे सकते हैं साइकेट्री के अंदर। एमएसएन की बात करूं तो एमएसएन के अंदर आप एक तरीके से ट्रीटमेंट दे सकते हो, वो है दवा दे करके, इंजेक्शन दे करके आप उसको ट्रीटमेंट कर सकते हैं, सर्जरी कर लोगे। बट यहां पर तीन प्रकार के ट्रीटमेंट चलेंगे। एक है जो आप मेडिसिन दोगे, ड्रग्स दोगे, इसको कहते हैं साइको फार्माकोथेरेपी। ठीक है, साइको फार्माकोथेरेपी माने कि ऐसी फार्माकोथेरेपी, ऐसी दवाएं जो साइको मतलब माइंड के ऊपर लगे, माइंड को इंप्रूव करने में लगे, उसको साइको फार्माकोथेरेपी कहते हैं। सेकंड तरीका होता है जिसमें हम पेशेंट का इलाज करते हैं साइकोथेरेपी के जरिए। साइकोथेरेपी क्या होती है? साइकोथेरेपी होती है कि हम पेशेंट के माइंड को मैनिपुलेट करना चाहते हैं। वो डिप्रेशन में है तो उसको खुश होने का जरिया देंगे, वो बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है तो उसको हम उसकी एक्टिविटी को कम लाएंगे, उसके माइंड को, साइको मतलब होता है माइंड, माइंड को मॉडिफाई करते करते हम चेंजेस लाएंगे। जब दवा से और साइकोथेरेपी से सही नहीं होता तो हम उसको शॉक देते हैं, शॉक ईसीटी देते हैं। ये भी तीसरा मॉड्यूल होता है जिसके जरिए हम ट्रीटमेंट दे सकते हैं किसी भी साइकेट्रिक पेशेंट को। सबसे पहली बात, mania जो होता है, mania के अंदर आप क्या करेंगे? Mania के अंदर आप दवा देंगे, the drug of choice, the drug of choice in mania, in mania is lithium carbonate. ये सवाल पूछते हैं, lithium carbonate drug of choice क्या है? Lithium carbonate drug of choice है। पहली बात, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल, lithium carbonate drug of choice होता है। इसके बारे में, लिथियम कार्बोनेट के बारे में बहुत सारी बातें हैं, वो मैं बताऊंगा। दूसरी बात याद रखिएगा, हम पेशेंट को जो होते हैं, provide the patient, Provide the patient with carbamazepine, carbamazepine हम पेशेंट को कार्बामाज़ेपाइन भी देंगे। कार्बामाज़ेपाइन 600 से लेकर के 1800 mg प्रति डे तक कार्बामाज़ेपाइन दिया जाता है। तीसरी बात, हम इस पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे, provide sodium valproate, sodium valproate, sodium valproate आपको दौरे पड़ने से बचाता है। वेलपोरेट जो होता है दौरे पड़ने से बचाएगा, तो हम प्रोवाइड करेंगे सोडियम वेलपोरेट। सोडियम वेलपोरेट कितना, 600 से लेकर के 2600 mg प्रति डे। ये तीन हमें दवा देनी है, बट लिथियम कार्बोनेट तो देते ही देते हैं, ड्रग ऑफ चॉइस है। चौथी बात याद रखिएगा प्यारे बच्चों, जिन लोगों के अंदर mania होता है उन mania वाले पेशेंट को हम क्या करते हैं, उनके एनवायरनमेंट को सेफ रखते हैं, क्योंकि mania वाला क्या करता है, जोश जोश में आकर के हाथ काट लेगा तो कभी क्या हो जाएगा, डिप्रेशन में भी कर सकता है, यहाँ पे भी करता है। तो always provide, always provide safety in environment, safety in environment, ठीक है, एनवायरनमेंट में सेफ्टी देनी है। चौथी बात हमें, पांचवी हमें क्या देना है, provide psychotherapy, provide psychotherapy, provide psychotherapy like कौन कौन सी साइकोथेरेपी देंगे हम, रिलैक्सेशन थेरेपी, रिलैक्सेशन थेरेपी हम देंगे, रिलैक्सेशन थेरेपी, पेशेंट को रिलैक्स करेंगे। एग्जाम्पल आपका योगा करवा करके रिलैक्स करेंगे। दूसरी बात, हम mania वाले को प्ले के अंदर इंगेज करते हैं, प्ले थेरेपी के अंदर। ये प्ले थेरेपी के अंदर याद रखिएगा, पेशेंट का माइंड, शरीर थकने लगेगा, अपने आप सो जाएगा। यहाँ प्ले थेरेपी आपसे पूछा जाए बेस्ट कौन सा खेल है जो आप इनके साथ खेलने को बोल सकते हैं, तो याद रखिएगा कभी भी क्रिकेट खेलने के लिए मत बोलिएगा mania वाले को, क्योंकि ये mania वाले इतने ज़्यादा एक्टिव रहते हैं कि उठा करके किसी के भी सिर के ऊपर बैट मार दें। इनको आप क्या कर सकते हैं, वॉलीबॉल हुआ, आप सॉफ्ट जो बॉल्स है उनके साथ खेलने को कह सकते हैं, ठीक है, रनिंग करने को कह सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इनको इस तरीके से रिलैक्स करना है, प्ले थेरेपी के द्वारा देना है, ठीक है। तो ये आप क्या करने वाले हैं, इनको साइकोथेरेपीज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपने जनरली आज की क्लास में क्या देखा प्यारे बच्चों, आज की क्लास में आपने देखा कि जो ये मूड की बीमारी होती है, मूड, ये मूड की डिसऑर्डर को हम अफेक्शन डिसऑर्डर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अफेक्शन, लगाव में डिसऑर्डर। अब अफेक्शन डिसऑर्डर का कारण क्या था? इन दोनों का कारण जो है वो था बिहेवियर, अफेक्शन, बिहेवियर अफेक्शन और थिंकिंग में गड़बड़ी होना। इनमें गड़बड़ी, बिहेवियर, अफेक्शन या थिंकिंग में। जब किसी का अफेक्शन, लगाव खराब हो जाता है तो उसकी थिंकिंग खराब हो जाती है, थिंकिंग खराब हुई तो लगाव खराब हुआ, लगाव खराब हुआ तो बिहेवियर खराब हुआ, तो तीनों चीजें एक दूसरे से जुड़ी है। फिर मैंने बताया मूड जो होगा या तो वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा मूड उसका खुश होने लग जाएगा या डिप्रेस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिप्रेस हो जाएगा। माने कि मूड एलिवेट हुआ, माने कि mania में चला गया या फिर वो डिप्रेशन में चला गया। मैंने बताया mania जो होता है वो कितने ट्रायड से बना होता है, क्या सिम्टम होता है, क्या कॉज होता है और क्या इलाज होता है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम बात करेंगे आपके डिप्रेशन के बारे में। प्यारे बच्चों, आज की क्लास इतनी ही, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि mania और मूड जनरली क्या होता है। आगे और आपके लिए बहुत सारी क्लासेस आने वाली है, तो अच्छे से पढ़िए। थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया साथियों।